महानायक मोधी, जी हाँ ये नाम है उस किताब का जिसे दीज्याना मीडिया समू के सराकार कृष्ण मोहन जहा ने लिखा है कृष्ण मोहन जहा ने इसमें प्येम मोधी के जीवन और प्रधारमंतिक डूप को उनके 6 साल के कारेकाल को लिपिबद्ध किया है हाल ही मुन की किताब महानायक मोधी काशित हुई, कृष्ण मोहन जहा के स्कृतित्व पर दीज्याना मीडिया समू के मदी पेजिंदर सिंग भूबन, ग्रूप एडिकर इजवान एमस सिद्धिकी और सलाकार संपादक दमिश शर्मा ने कृष्ण मोहन जहा को बधाई और जगम दिन के उपर उनने एक पूरी बुक लिखी जिसका विमोचन हुआ, उसके लिए मैं उनको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं करिश्मान जहाजी को, और हम मंगल कामना करते हैं कि वो इसी तरीके से जो भी हमारे भावी राजनेता हैं, जो बहुत अच्छ दोश के रहे हैं, उनके लिए पूशन को इसी तरीके से पॉजिटिव हैं में लिखते रहे हमारे उनको बहुत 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 बढ़ाई और बहुत बहुत बात बसकुश हैं अज हमारे डीजियना विडिया समू में महणायक मोधी का आगमन हुआ है, यह एक ऐसी पुस्तक है, जिस मुदी जी के जो काम उसका उलेख है हमारे अन्यने सहयोगी और डिज्याना मीडिया क्रूप के फॉल्टिकल लेटर और सलाकार कृष्ट मोहन जहां ने कुरूना काल में इसका संकलन किया और जो कुछ वो समय समय परदेश और बहुतमान परिस्तियों पर लिखते रहे हैं उसका समावेश है इसमें हमारे डिज्याम इंडिया समूंग के दफ्तर में भी ये पुस्दक आई और विदिवत उसे यहां भी हमारे एमडी शिरी पेजिंदर सिंग इंबन में उसका उसको भेंट की से पहले भी एक पुस्दक आई थी नरेंदर मोदी जी पर तो नरेंदर मोदी जी और उनके द्वारा निरने जो समय समय पर लिए गए उस पर कृष्ट मोंझी के आलेक आए हैं और मैं समझता हूँ देश के सारे प्रमुक्षवारों में छपे वो पुस्दक भी उन आलेको का संकलन थी यह पुस्दक भी नालेकों का संकलन है और स्वाबाभी गुरूब से यह दपी उनके आलेक पहले भी लोगों ने पढ़ लिये थे उसके बाद वो पुस्दक भी चर्चित रही थी मैं समझता हूँ उनके आलेक जितने लोग प्रिय और चर्चित रहे यह पुस